पर जब भी हम दिया जलाते हैं तो आसपास का अंधेरा हट जाता है और ऐसा दिखता है कि उजाला चारों ओर फैल गया। लेकिन जब भी हम रात को अंतरिक्ष की ओर देखते हैं तो हमें टिमटिमाते तारे दिखाई देते हैं, जबकि आसमान पूरा का पूरा काला या अंधेरे में ही डूबा दिखाई देता है। जब हम इस सच्चाई की ओर ध्यान देते हैं कि ब्रह्मांड में अरबों की संख्या में तारे हैं और उनमें से कई हमारे सूर्य से भी सैकड़ों गुना चमकीले हैं, तो ऐसे में हमें अंतरिक्ष काला या अंधेरे में दिखाई क्यों देता है? इस सवाल का जवाब कम लोग ही जानते हैं। इस सवाल का नाम ओल्बर्स पैराडॉक्स होता है। खगोल विदों का अनुमान है कि अवलोकित ब्रह्मांड में करीब 2000 अरब खरब तारे मौजूद हैं और इनमें से अधिकांश हमारे सूर्य से भी चमकीले हैं। लेकिन फिर भी रात के समय अंतरिक्ष की ओर जब भी देखा जाता है तो वहां प्रकाश की भारी कमी दिखाई देती है। एक दलील यह दी जा सकती है कि अंतरिक्ष में तारे भले ही भारी मात्रा में हो, लेकिन न उनके बीच की दूरी भी कम अधिक नहीं है और ज्यादा दूरी होने से उनकी चमक फीकी हो जाती है। दस गुना अधिक दूरी पर तारे की चमक सौ गुना कम हो जाती है। लेकिन यह सारे सवाल का पूरा उत्तर नहीं है। इस सवाल के उत्तर की सही व्याख्या के लिए अमेरिका की बोइजी यूनिवर्सिटी में एस्ट्रोनॉमी के एसोसिएट प्रोफेसर ब्रायन जैक्सन अपने एक लेख में एक बुलबुले की अवधारणा की मदद लेते हैं। पहले ये माना जाए कि ब्रह्मांड इतना पुराना है कि इसके हर तारे की रोशनी पृथ्वी पर आ रही है और तारे स्थिर है। तो ऐसा बुलबुला जिसके केंद्र में पृथ्वी हो, स्थिति समझने में हमारी मदद करेगा। यदि ये बुलबुला दस प्रकाश वर्ष बड़ा हो तो इसमें करीब एक दर्जन तारे होंगे, लेकिन कई प्रकाश वर्ष की दूरी होने पर ये तारे धुंधले दिखेंगे। बुलबुला हजार प्रकाश वर्ष या एक करोड़ या फिर एक अरब प्रकाश वर्ष बड़ा होने पर यह दूरस्थ तारे और धुंधले दिखेंगे, लेकिन बुलबुले में तारों की संख्या भी तेजी से बढ़ेगी और इसमें आसमान में चमक आनी चाहिए। लेकिन एक तो तारे स्थिर नहीं है और ब्रह्मांड केवल तेरह अरब वर्ष पुराना ही है। ये इंसान के लिहाज से बहुत ही अधिक समय हो, लेकिन ब्रह्मांडीय नजरिए से बहुत ही कम समय। सुदूर तारों की रोशनी पृथ्वी तक नहीं पहुंच सकी, यानी हम उन्हीं तारों को देख पा रहे हैं जो पृथ्वी से केवल तेरह अरब प्रकाश वर्ष की दूरी तक फैले हुए हैं। वहीं हर दृष्टि रेखा में पर्याप्त तारे नहीं दिख पाते। वैसे तो हर दृष्टि रेखा में तारे हैं, लेकिन सबकी रोशनी पृथ्वी तक नहीं पहुंच पा रही है और इसलिए बहुत सा हिस्सा काला दिखता है।